कार्तिक मास में पालन करने योग्य नियम और उसका महात्म्य। जो कार्तिक मास प्राप्त हुआ देख पराये अन्न का सर्वथा त्याग करता है, बाहर का कुछ नहीं खाता, उसे अतिकच्छ नामक यज्ञ करने का फल मिलता है। जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज भगवान विष्णु के, भगवान विष्णु को कमल का फूल चढ़ाता है, वह एक करोड़ जन्म के पाप से मुक्त हो जाता है। जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज भगवान विष्णु को तुलसी चढ़ाता है, वह हर एक पत्ते पर एक हीरा दान करने का फल पाता है। जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज गीता का एक अध्याय पढ़ता है, वह कभी यमराज का मुख नहीं देखता। जो मनुष्य कार्तिक मास में शालिग्राम शिला का दान करता है, उसे संपूर्ण पृथ्वी के दान का फल मिलता है। <clears throat> कार्तिक मास में जो व्यक्ति पूरे मास प्लास की पत्तल पर भोजन करता है, वह विष्णु लोक को जाता है। कार्तिक मास में तुलसी, पीपल और भगवान विष्णु की रोज पूजा करनी चाहिए। जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज भगवान विष्णु के मंदिर की परिक्रमा करता है, उसे पग पग पर अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। इस जन्म में जो पाप होते हैं, वह सब कार्तिक मास में दीप दान करने से नष्ट हो जाता है। जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज नाम जप करते हैं, चाहे राम का नाम हो, चाहे कृष्ण का नाम हो या विष्णु का नाम हो, जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज नाम जप करते हैं, उन पर भगवान विष्णु प्रसन्न रहते हैं। जो मनुष्य कार्तिक मास में तुलसी, पीपल या आंवले का वृक्ष को रोपते हैं, उसकी उचित देखभाल करते हैं, उसमें जल देते हैं, वह पेड़ जब तक इस धरती पर रहता है, जब तक पेड़ इस पृथ्वी पर रह, रहता है, तब तक उस पेड़ को जो लगाते हैं उनका वास बैकुंठ में होता है। तो बोलो बोलो विष्णु भगवान जी की जय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम जय श्री हरि विष्णु, जय श्री हरि विष्णु, जय माता तुलसी।